हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी लोग सेहतमंद और बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो ये जो पैक है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, बताने जा रही हूँ, वो बिल्कुल नेचुरल है और सब चीज़ आपको बिल्कुल नेचुरल ही यहाँ पे लेनी है। और इसमें मैं हिना का भी इस्तेमाल करने वाली हूँ। बहुत सारे लोगों को हिना से प्रॉब्लम होती है ये कि हिना इस्तेमाल करने पे आपके जो बाल होते हैं वो ऑरेंज रेड इस तरीके से आते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि पीले भी हो जाते हैं, ठीक है। तो मैं आपको बस हमेशा से यही बताना चाहती हूँ कि जब भी आप हिना को सिंगल इस्तेमाल करते हैं तो आपके बालों में लाल और ऑरेंज कलर आता है, लेकिन हिना को अगर आप अनदर पाउडर के साथ और बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप मेथड के साथ इस्तेमाल करती हैं, यानी कि लोहे की कढ़ाई में अगर उसे बनाती हैं तो आपके बाल लाल नहीं होते। वेल आज तो मैं प्लास्टिक में इसे बना के दिखा रही हूँ और मैं यहाँ पे बताऊंगी कि मैं कौन सा हिना इस्तेमाल कर रही हूँ जिससे कि आपके बाल किसी भी तरीके से ऑरेंज नहीं होंगे। तो सबसे पहले हम इसमें पाउडर्स ऐड करते हैं। तो सबसे पहला पाउडर है ब्लैक कैच्यू पाउडर, यानी कि काला कत्था पाउडर, जिसको मैंने निकाला था और मेरे हाथ आप देख सकते हैं फिंगर्स थोड़े बहुत आपको ब्लैक नज़र आ रहे होंगे इस तरीके से। तो ये काला कत्था पाउडर आपको लेना है यहाँ पे एक चम्मच के करीब। काला कत्था पाउडर आपको किसी आयुर्वेद शॉप में ऑनलाइन ईजिली मिल जाएगा। तो एक चम्मच के करीब हम ये काला कत्था पाउडर ले लेंगे। इसके साथ आपको यहाँ पे लेना है करी लीव्स पाउडर, जो कि मैंने इसमें रख दिया। आप सोच रहे होंगे करी लीव्स पाउडर काला क्यों है, तो हाल फिलहाल में मैंने आपके साथ एक करी लीव्स की वीडियो शेयर की थी जिसमें करी लीव्स की पत्तियों को रोस्ट करके उसका पाउडर बनाया था, then pack share किया था। तो ये वही पाउडर है, तो आपको इसे भी यहाँ पे एक चम्मच के करीब ले लेना है, ठीक है। अब आपको इसमें हिना ऐड करना है। तो हिना कौन सा ऐड करें जिससे कि रेड और ऑरेंज कलर ना आए। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ हर्ब टॉनिक का कलरलेस हिना पाउडर, जिसमें आपको किसी भी तरीके का कलर नहीं मिलेगा। हिना के सारे बेनिफिट्स आपको इसमें मिलेंगे, लेकिन आपको ना ऑरेंज कलर मिलेगा और ना ही किसी तरीके का येलो या फिर रेड कलर मिलेगा। तो हिना की क्वांटिटी को हम यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा देंगे, यानी कि दो चम्मच कर देंगे। और आपको इसे अपने पूरे बालों और स्कैल्प में हर जगह लगाना है और आप इसकी क्वांटिटी को अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग बढ़ा भी सकती हैं और घटा भी सकती हैं। पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसमें जो भी पाउडर्स हैं वो नेचुरल हैं, इसमें कोई भी केमिकल नहीं है, इसमें मार्केट की कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो कि आपके बालों को हार्श करे। और इसे मिक्स कैसे करना है, तो देखिए मैं यहाँ पे सिंपल पानी का यूज़ कर रही हूँ, जो डिस्टिल वाटर होता है मैं उसका यूज़ कर रही हूँ। आप यहाँ पे चाय पत्ती का पानी, कॉफ़ी का पानी भी यूज़ कर सकते हैं इसे और ज़्यादा डार्केस्ट कलर देने के लिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पानी ले लेती हूँ और इसे हम पानी ऐड करेंगे।
पहले अच्छे से मिक्स कर लें, उसके बाद अगर आपको लगता है कि पानी की और ज़रूरत है तब पानी ऐड करें, अदरवाइज़ पानी ज़्यादा ना ऐड करें। पहले मैं यहाँ अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे, इसका पेस्ट बिल्कुल बनना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और जो इसका कंसिस्टेंसी है वो बिल्कुल ठीक है बालों में अप्लाई करने के लिए, बहुत लिक्विड भी नहीं है और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है। आप चाहें तो इसे लोहे के बर्तन में भी बना सकती हैं और इसे ओवरनाइट के लिए भी छोड़ सकती हैं, या फिर आप इसे तुरंत भी अप्लाई कर सकती हैं या दो घंटे के लिए भी छोड़ सकती हैं। जिन लोगों के पास टाइम नहीं है वो इंस्टेंट इसे यूज़ कर सकते हैं और जो टाइम दे करके इसे इस्तेमाल करना चाहते हैं वो इसे ओवरनाइट के लिए छोड़ के रख दें और नेक्स्ट डे यूज़ कर लें अपने बालों में। तो बस तीन चीज़ों से इसे रेडी किया है जो कि बिल्कुल नेचुरल है, बिल्कुल herbal है और इस्तेमाल की जाती है बालों में। और आप सभी जानते हैं इनके बेनिफिट्स भी और इससे जो फ़ायदा मिलता है वो भी। आपको इस पैक को लगा के सिर्फ एक घंटे के लिए रखना है और अपने बालों को वॉश कर लेना है नॉर्मल ठंडे पानी से। इवनिंग में ऑयलिंग ज़रूर करें। ज़रूरी नहीं है कि आप जब पैक इस्तेमाल कर रहे हो अपने बालों में तभी आप ऑयलिंग करें। ऑयलिंग आप वैसे भी कर सकते हैं और ऑयलिंग आपको करना भी चाहिए क्योंकि ऑयल आपके बालों को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करता है, बालों को वो सब कुछ पहुंचाता है जो बालों की रिक्वायरमेंट होती है, जो ज़रूरत है और जिससे कि बाल बहुत ही अच्छे मजबूत होते हैं। तो अच्छे से ऑयल मसाज करने के बाद रात भर ऐसे ही छोड़ दें बालों को, ताकि ऑयल अच्छे से आपके स्कैल्प के अंदर एब्जॉर्ब हो, आपके बालों में एक अच्छी पकड़ बना ले और जो भी कलर है वॉश करने पे ना निकले। सफ़ेद बालों की समस्या बहुत ज़्यादा तब होती है जब आपका खान पान बिगड़ता है, जब आपका डेली रूटीन जो है वो डिसबैलेंस होता है, तब भी आपको white hair की प्रॉब्लम होती है। और बहुत ज़्यादा जो लोग स्ट्रेस में रहते हैं या बहुत ज़्यादा सोचते हैं, अननेसेसरी सोचते हैं, उनके बाल तो बहुत तेज़ी से सफ़ेद भी होते हैं और झड़ते भी हैं। तो इस चीज़ का खास ध्यान रखें, अपने डाइट का, अपने खान पान का ध्यान रखें और साथ ही स्ट्रेस तो बिल्कुल ना लें, ठीक है। तो बस आपको इसे अपने बालों में एक घंटे तक लगा के रखना है एंड वॉश कर लेना है। वीक में आपको टू टाइम इसका इस्तेमाल करना है इस नेचुरल herbal पैक का। तो आशा करती हूँ आज की रेमेडी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव, यूजफुल और हेल्पफुल है। ये छोटी सी रेमेडी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। चलिए फिर से मिलते हैं एक अनदर वीडियो के साथ, एक अनदर रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखें।